ओम स्री गणेश है नमा दोस्तों ओम गणपती समधान यूट्यूब चैनल में आपका हर्दिक स्वागत है दोस्तों हम आज बात करने वाले 13 सितंबर सौमवार आज के मेश रासी फल के बारे में कि आज के दिन इनको किन चीजों से फाइदा होगा और किन चीजों से इनको सावधान देना होगा और साथ ही इनका बिजनेस और मेशाय कैसा रहेगा केरियर कैसा रहेगा घर परिवार कैसा रहेगा और इनकी लव डाइफ कैसी रहेगी और साथ ही स्वास्त की महत्पून जानकारी भी हम आपको देंगे और आज के दिन को और भी अच्छा और बहतर बनाने के लिए एक उपाय भी बताएंगे दोस्तो वीडियो आगे शुरू करने से पहले मेरे आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप इस चैनल पर नए तो इस चैनल को सब्क्राब करें और साथ में नोटिफिर्सन की बेल को भी दमाए जिससे आप तक समय समय पर नहीं नहीं महत्पून वीडियो पहुँच सके तो चली दोस्तो बात कर लेते कैसा रहीगा आज का दिन पहले बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या पोजिटिव रहने वाला है तो आज आपको पारिवारिक जिम्यदानिया कम मिलेंगी माता-पिता से संबंद अच्छे होंगे तता माता-पिता से संयोग भी आपको प्राप्त होने की प्रबल संबहावना है कामकाज की दरश्टी से एक दूसरे के पृत्ती अच्छी भावना उत्पन हो सकती है जिससे घरेलू विकास के साथ साथ बाहर के कामकाज के छेत्रों में भी घर-परिवार का सईयोग प्राप्ट होने की संभावना बन रही है दोस्तों घर-परिवार में हर तरे की खुसिया प्राप्ट हो सकती है प्रन्तु इसके लिए आपको पूर्ण विश्वास के साथ अपने कामकाज को बहतर दिशा देने की कोसिस करनी होगी आज आपका भाग्य अच्छा साथ देगा प्रन्तु भागदोड की इस्तितियां आज आपके लिए ज़्यादा वन सकती है शावधान रहें दोस्तों अब बात कर लेते हैं आपकी लव लाइफ कैसी रहने वाली है दोस्तों पारिबारिक द्रश्टी से एक दूसरे का सहयोग आपको प्राप्त हो सकता है अते समय पर इस्तिति को देखते हुए प्रेम संबंदों को बहतर दिशा देने का प्रियतन करी दोस्तों अब बात कर लेते हैं आज आपका विवसाय और केरियर कैसा रहने वाला है दोस्तों आज का दिन मिला जूला रहेगा कारोबार में बाधाय आ सकती हैं और कारियर छेतर में काम की अधिक्ता बनी रहेगी दोस्तो आज वहन चलाते समय आप विशेश रूप से सावधानी बरते ही और साथ ही साथ पैसों के लिए इन दिन में भी आप सावधान रहें आपके लिए यह अच्छा रहेगा दोस्तो अब बात कर लेते हैं आज आपका स्वास्थ कैसा रहने वाला है दोस्तो पेट से समदित्ताता, चोट चपेट इत्यादी लगनी की संभावना आज बन सकती है दोस्तो ऐसे में अपने सौस्त के पिरती दिहान रखना आपके लिए अत्तन थी आवश्यक है दोस्तो अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखनी के लिए आप रोजाना योग करें प्रानायाम करें और स्वस्त रहें दोस्तो आज आप ये उपाई अवश्य करें किसी सिव मंदिर या सिवाले में जाकर मीठे दूद से सिवलिंका भी से करें और पुष्प अर्पित करें इसके साथ ही 108 बार इसमंत्र का जाप करें ओम श्री रुद्रा भी शेकाय नमा ऐसा करने मातर से सिव अतनति प्रसन होंगे और आपकी मुमनों कामनाई पून होंगी दूस्तो आपको भगवान सिव का आस्तिरवात प्राप्तु कमेंट में जे सिव से लिखी धन्यवाद आपका दिन सुब और मंगल में हूँ